टीवी एक्ट्रेस Priyanka Chahar Chaudhary जो कि Bigg Boss के घर में इस गेम को खेल रही हैं, लेकिन MC STAN ने उन पर एक डेरोगेटरी कमेंट किया है, एक गंदी बात बोली है कि इसको दो बॉयफ्रेंड चाहिए, इसको ये चाहिए, ऐसी गंदी बात बात बोली थी। जब MC STAN ने कहा था ये बात निमृत कौर आलूवालिया और टीना दत्ता के सामने, जिसमें निमृत ने कहा कि ऐसे मत बोलो, गंदी बात मत बोलो, गंदी लड़की मत बोलो, ये जो बातें हैं जो तुम बोल रहे हो, ये जो लैंग्वेज है गलत है। लेकिन टीना दत्ता ने फुल सपोर्ट किया MC STAN का इस बात पे कि वो गलत कहां बोल रहा है, वो तो सही बोल रहा है। लेकिन निमृत ने इस पर कहा कि ऐसे मत बोलो, ये चीज गलत है। अब इस पर आपको बताते हैं कि GAUHAR KHAN का क्या जबरदस्त रिएक्शन आया है। MC STAN के खिलाफ सोशल मीडिया पर मोर्चा खोल दिया है। क्या कहा है आपको बताते हैं कि MC STAN की इस लैंग्वेज की क्लास लगाते हैं और MC STAN की जो एक गंदी बात जो उन्होंने बोली है, जिस पर वो कहती है कि बच्चे कैसे पैदा होंगे, चलो ये करने के लिए बुला रही है, लेकिन ये कितनी घटिया लैंग्वेज का यूज किया जा रहा है, मुझे ये सब देखकर बहुत दुख हो रहा है। शर्मनाक तो ये है कि एक औरत आराम से बैठकर ये बातें सुन रही है। यहां पर टीना दत्ता, यहां पर टीना दत्ता की बात हो रही है। किसी को फर्क नहीं पड़ रहा है कि एक आदमी औरत को सबके सामने जलील कर रहा है। सो ये बोला है GAUHAR KHAN ने कि आखिरकार क्यों हुआ है। वहीं आपको बताते हैं कि आ, आगे MC STAN ने यह भी कहा था कि अंकित को आने के लिए बोल, तुझे क्या दो बॉयफ्रेंड चाहिए, शादी हो गई बच्चे हो गए तो वो भी इस इरिटेट हो जाएगा तुझसे, अगर शादी होगी बच्चे हो गए तो तू यहां से जा, मेरी गर्लफ्रेंड है बाहर, ये बोला है। और इस लड़ाई के बाद भी MC STAN ने प्रियंका के बारे में भद्दी बातें करते हुए दिखाई दी, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर MC STAN को ट्रोल किया जा रहा है और सलमान खान भी इसकी जबरदस्त क्लास लगाने वाले हैं कि तुमने कैसे बोल दिया किसी लड़की के बारे में।